नमस्कार, मैं हूँ आपकी हिंदी शिक्षिका श्रीमती रंजना सिंह, विषय हिंदी, कक्षा आठवीं, पाठ छः, पाठ का नाम है अंधा युग। इसके कवि हैं डॉक्टर धर्मवीर भारती जी। डॉक्टर धर्मवीर भारती जी का जन्म 1926 ईस्वी इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनकी मृत्यु उन्नीस मुंबई, महाराष्ट्र में हुई थी। भारती जी आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रमुख लेखक, कवि, नाटककार और सामाजिक विचारक थे। आपको 1972 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं स्वर्ग और पृथ्वी, चाँद और टूटे हुए लोग, बंद गली का आखिरी मकान, ठंडा लोहा, सात गीत, कनुप्रिया, सपना अभी भी, गुनाहों का देवता, सूरज का सातवां घोड़ा, ग्यारह सपनों का देश, पश्यंती, अंधा युग इत्यादि। बच्चों, इस पाठ में प्रस्तुत अंश डॉक्टर धर्मवीर भारती द्वारा लिखित गीति नाट्य अंधा युग से लिया गया है। इसमें युद्ध और उसके बाद की समस्याओं और मानवीय महत्वाकांक्षाओं को प्रस्तुत किया गया है। काव्य के इस अंश में कवि ने कृष्ण की मृत्यु के बाद धृतराष्ट्र के एकमात्र जीवित पुत्र युयुत्सु, द्रोणाचार्य के पुत्र अश्वत्थामा और वृद्ध शिकारी जिसने कृष्ण पर बाण चलाया था, के मध्य हुए संवाद दिखाया है। इस गीति नाट्य की प्रथम पंक्ति युयुत्सु के शब्दों में इस प्रकार से है। होती होगी बधिकों की मुक्ति प्रभु के मरण से, किंतु रक्षा कैसे होगी अंधे युग में मानव भविष्य की, प्रभु के इस कायर मरण के बाद। इसका अर्थ इस प्रकार से है। युयुत्सु कहते हैं, प्रभु कृष्ण तो चले गए, उनके मरण से उनके आशीर्वाद के रूप में भले ही वधिकों की मुक्ति मिल जाए। वधिकों का अर्थ होता है वध करने वाला, अर्थात शिकारी। परंतु भगवान ने इस प्रकार कायरों की भांति चुपचाप मृत्यु को क्यों स्वीकार कर लिया? वे तो चले गए और पूरी सृष्टि में अंधकार व्याप्त कर गए, परंतु उनके जाने के बाद इस अंधकारपूर्ण संसार में मनुष्य के भविष्य की रक्षा कैसे होगी? कौन बचाएगा मानव मात्र? युयुत्सु के बाद अश्वत्थामा इस प्रकार से बोलते हैं, कायर मरण मेरा था शत्रु वह, लेकिन कहूँगा मैं, दिव्य शांति छाई थी उनके स्वर्ण मस्तक पर।
अर्थात अश्वत्थामा कह रहे हैं, भगवान ने कायरों की भांति चुपचाप मृत्यु को स्वीकार कर लिया। युयुत्सु, यह तुम क्या कह रहे हो? कृष्ण कायर नहीं है। युयुत्सु, कृष्ण मेरे शत्रु थे। उन्होंने मुझसे मेरी मणि छीन ली, परंतु फिर भी मैं कहूँगा, मैंने देखा था मृत्यु के समय भी उनके प्रभापूर्ण मस्तक पर दैवी शांति छाई हुई थी। युयुत्सु और अश्वत्थामा की बातें सुनने के बाद वृद्ध शिकारी इस प्रकार से बोलते हैं, बोले, अवसान के क्षणों में प्रभु, मरण नहीं है वो व्याध। व्याध का अर्थ है शिकारी। मात्र रूपांतरण है यह। रूपांतरण का अर्थ है रूप परिवर्तन। सबका दायित्व लिया मैंने अपने ऊपर, अपना दायित्व सौंप जाता हूँ मैं सबको। दायित्व का अर्थ है ज़िम्मेदारी। अब तक मानव भविष्य को मैं जिलाता था, लेकिन इस अंधे युग में मेरा एक अंश निष्क्रिय रहेगा। निष्क्रिय अर्थात जो कोई काम न करता हो, आत्मघाती रहेगा। आत्मघाती अर्थात आत्महत्या करने वाला। विगलित रहेगा। विगलित का अर्थ है शिथिल। संजय युयुत्सु अश्वत्थामा की भांति, क्योंकि इनका दायित्व लिया है मैंने। बोले वे, लेकिन शेष मेरा दायित्व लेंगे बाकी सभी। अर्थात प्रभु ने जाते समय कहा था, हे वधिक, हे शिकारी, यह मेरा मरण नहीं है, यह तो मात्र मेरा रूपांतरण है। आज तक सभी जीवों का दायित्व मैंने अपने ऊपर ले रखा था। अब मैं सबका उत्तरदायित्व उन सबको ही सौंप कर जा रहा हूँ। अब तक मनुष्य के भविष्य की मैं चिंता किया करता था, लेकिन अब आने वाले अंधकारमय युग में मेरा एक अंश निष्क्रिय रहेगा, कुछ नहीं करेगा, शिथिल रहेगा और इस प्रकार मानो अपने हाथों अपनी मृत्यु का कारण बनेगा। संजय, युयुत्सु और अश्वत्थामा के समान, क्योंकि इनका दायित्व मैंने लिया था। मेरा दायित्व वह स्थित रहेगा हर मानव मन के उस वृत्त में। वृत्त का अर्थ है गोला, उसके चरित्र में, जिसके सहारे वह सभी परिस्थितियों का अतिक्रमण करते हुए, अतिक्रमण अर्थात उल्लंघन करना, नूतन निर्माण करेगा पिछले ध्वंसों पर। ध्वंस का अर्थ है विनाश होना। मर्यादा युक्त आचरण में नित नूतन सृजन में नूतन का अर्थ है नया। निर्भयता के, साहस के, ममता के, रस के क्षण में जीवित और सक्रिय हो उठूँगा मैं बार बार। सक्रिय का अर्थ है फुर्तीला, क्रियायुक्त। इसका अर्थ इस प्रकार से है मेरे प्यारे बच्चों। प्रभु ने यह भी कहा था कि शेष सभी जीव मेरा उत्तरदायित्व संभालेंगे। प्रत्येक मानव मन में मैं रहूँगा और मनुष्य सभी विपरीत परिस्थितियों का सामना करते हुए नित्य नवीन सृजन करेगा। ऐसे लोगों का आचरण मर्यादापूर्ण होगा। उनके नूतन सृजन में, नए कार्य में, उनकी निर्भयता, उनके साहस और प्राणी मात्र के प्रति उनकी ममता के रस में सराबोर होकर मैं बार बार जीवित होकर सक्रिय हो उठूँगा, अर्थात अपने कार्य करने लगूँगा। मेरे प्यारे बच्चों, महाभारत के युद्ध में श्री कृष्ण भगवान ने अर्जुन को उपदेश दिया था, नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावक न चैनम क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। अर्थात आत्मा को शस्त्र नहीं काट सकते, इसको आग नहीं जला सकती, इसको जल नहीं गला सकता और वायु नहीं सुखा सकता। अर्थात आत्मा कभी मरती नहीं, उसका रूप परिवर्तित हो जाता है बस। अर्जुन अपने प्रियजनों को मारना नहीं चाहते थे, वो बहुत उदास थे। उसी समय कृष्ण भगवान ने उनकी आंखें खोलनी चाहिए और आत्मा अजर अमर है उसके बारे में बहुत सारा उपदेश दिया था। आगे अश्वत्थामा इस प्रकार से बोलते हैं, उसके इस नए अर्थ में क्या हर छोटे से छोटा व्यक्ति विकृत, अर्धबर्बर, आत्मघाती, अनास्था में अपने जीवन की सार्थकता पा जाएगा? प्रश्न करते हैं वो। बच्चों, विकृत का अर्थ है कुरूप, बिगड़ा हुआ, बर्बर का अर्थ है हिंसक, अत्याचारी, अनास्थामय का अर्थ है जिसमें श्रद्धा का भाव न हो। इस पंक्ति में अश्वत्थामा कहते हैं, प्रभु ने जो कहा है उस संदर्भ में क्या हर व्यक्ति, चाहे वह कितना ही छोटा हो, विकृत बुद्धि वाला हो या असभ्य हो, अपने हित अहित के विषय में सोचे बिना काम करने वाला हो या सृष्टि के प्रत्येक प्राणी, प्रत्येक वस्तु पर अश्रद्धा रखने वाला हो, सभी अपने जीवन की सार्थकता प्राप्त कर सकेंगे। अर्थात सभी अपने जीवन में सफल हो सकेंगे, चाहे वो अच्छा कार्य करता हो या बुरा कार्य करता हो।
अंतिम पंक्ति में वृद्ध शिकारी इस प्रकार से बोलते हैं, निश्चय ही वे हैं भविष्य, किंतु हाथ में तुम्हारे है। जिस क्षण चाहो उनको नष्ट करो, जिस क्षण चाहो उनको जीवन दो, जीवन लो। अर्थात ऐसे व्यक्ति भी अपने जीवन में अवश्य सफलता प्राप्त कर सकेंगे, किंतु अब यह तुम्हारे अधीन अधीन है कि तुम जब चाहे ऐसे लोगों को नष्ट कर दो, जिस क्षण चाहे उन्हें जीवन दो, चाहे उनका जीवन ले लो, ये तुम्हारे हाथ में है। अब ये तुम निश्चय करोगे, कृष्ण भगवान नहीं, क्योंकि वो तो स्वर्ग में जा चुके हैं। धन्यवाद।